ओके चलो अभी ये ब्रेक टाइम है ना, हाँ सब्सक्राइब करना भी। सब मिलजुल के रहते देखिए, और कितना बड़ा है।
Administrative Department, St. Thomas School.
अभी स्कूल बस आने ही वाला है, तो अभी हम लोग रोड क्रॉस कर लेते हैं, मैं दिखाऊंगी वो भी आप लोगों को। तो यहाँ हम सब इंतज़ार कर रहे हैं, आ गया बस, चलो। Good morning, good morning, good morning. तो चलो हम लोग बैठ चुके हैं बस में और अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं आगे। Good morning everyone, welcome back to my another vlog. तो दोस्तों अभी फाइनली मैं आ चुकी हूँ अपने स्कूल में और मेरे स्कूल का नाम है Saint Thomas day cum residential school दोस्तों। तो मैंने सोचा कि आज एक स्कूल का व्लॉगिंग हो जाए दोस्तों। तो आज मैं सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगी मेरे वीडियो के माध्यम से, ताकि आप लोगों को पता चले कि ये स्कूल कहाँ पे है, कब इस्टाब्लिश हुआ, कहाँ पे है, आप लोगों को सब कुछ जानना है। तो मैं आज आप लोगों को पूरा दिखाऊंगी, नर्सरी से लेके पूरा क्लास 8 तक यहाँ पे आप लोगों को सब कुछ देखने को मिलेगा। और ख़ासकर दोस्तों गर्ल्स हॉस्टल दिखाऊंगी मैं आप लोगों को, बॉयज़ हॉस्टल दिखाऊंगी।
A few moments later.
School, attention. School, stand here. Morning prayer.
India is my country.
Teachers and all leaders. And
Three.
School, stand here.
Good morning, students. Good morning, sir. You see, that day also I told you, whenever you come here, practice deliver news or special item. Practice well. Getting my point? Yes, sir. Are you listening? Yes, sir. Okay?
Yes, sir. School, attention. School, stand here.
तो जैसे दोस्तों अभी हम लोग यहाँ से ऊपर आते हैं तो सबसे पहले हमें दिखाई देता है हमारा फैकल्टी रूम। तो यहीं से हमारा वीडियो करते हैं आज शुरू। तो ये कंप्यूटर क्लास भी है, लेकिन अभी फ़िलहाल स्टाफ रूम हो गया। तो यहाँ पे सभी टीचर्स ऐसे बैठते हैं आपस में। ये ब्रेक टाइम पे यहाँ हम लोग बैठते हैं, सभी का अपना अपना चेयर है। Good morning madam. Good morning. तो वो हमारी साइंस टीचर है, तो अभी उनका ऑफ पीरियड है, तो अभी वो बैठ रही है। ठीक है मैडम, बैठिए, तब तक तो रेस्ट करिए। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम लोग नर्सरी प्री स्कूल से। तो ये रूम अंदर से लॉक है, तो चलिए मुझे थोड़ा खोलना होगा, ये भी मैं दिखा दूँ आप लोगों को। जैसे हम लोग अंदर आते हैं तो हमें दिखता है ये नर्सरी प्री स्कूल दोस्तों। तो देखिए हमारा ये स्कूल पे यहाँ पे नर्सरी भी है, नर्सरी से लेकर क्लास 8 तक है। जैसे अभी देखिए उन लोगों का टीवी भी दिखाया जाता है उन लोगों का। अभी उन लोगों का क्लास चल रहा है दोस्तों। अभी टाइम देखिए कितना हो गया। तो देखिए ये उनका क्लासरूम है, पूरा साफ सुथरा, पूरा हाइजीन को मेंटेन करके पढ़ाया जाता है। इस पायल अभी उन लोगों को पढ़ा रहे हैं। मिस एक बार हाई बोल दीजिए ना। तो वो नर्सरी टीचर है, वो बच्चे लोगों को पढ़ाती है। वाह। और यहाँ पे जो दीदी है, जो मिस का हेल्प करती है, दीदी भी साथ में। दीदी भी एक बार हाई बोलिए। चलिए सबसे पहले शुरुआत हो गया नर्सरी का क्लासरूम, जो कि आप लोगों ने देख लिया। ओके टाटा। ऊपर है दोस्तों नर्सरी का रूम, जो कि आप लोगों ने देख लिया। अब मैं नीचे जा रही हूँ कॉरिडोर में, मैं आप लोगों को दिखाऊंगी LKG to class 8 तक का। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं, ये है principal office, chief administrative head, उनका रूम है ये। देखिए अंदर से अभी तो फिलहाल सर किसी काम से बाहर गए, तो उनसे भी मैं मिलाऊंगी बाद में। और ये रूम है दोस्तों वाइस प्रिंसिपल सर का रूम है ये, डिप्टी एडमिनिस्ट्रेटिव हेड उनका रूम है, उनसे भी मैं बाद में मिलाऊंगी। तो अभी हम लोग चलते हैं क्लास की ओर। अभी मैं आप लोगों को लेके जाऊंगी LKG का क्लासरूम। LKG का रूम भी आप लोग देख लीजिए। अभी ये कॉरिडोर से हम लोग निकल के आते हैं, तो अभी हम लोग जाएंगे सीधा LKG का रूम। वो भी रूम देखिए मैं आप लोगों को दिखा, छोटे छोटे बच्चे लेकिन बहुत देखने में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा। Let's see. तो ये रूम है LKG का। जैसे हम लोग इस रूम में एंटर करते हैं सबसे पहले हमें दिखती है madam. Good morning madam, how are you? Good morning दीदी। तो ये क्लास के केयर टेकर है जो मैडम के साथ रहती है। और ये क्लास है UKG ना मैडम? LKG। अच्छा मैडम तो पूरा अपना काम कर रही है अभी यहाँ पे। Okay, good morning students, how are you all? वाह, इतना स्मार्ट स्मार्ट बच्चा लोग है यहाँ पे तो। Okay, thank you so much madam. So अभी मैं हूँ UKG के बाहर, तो चलिए UKG में भी एंटर करते हैं और देखते हैं UKG का कैसा हाल है। Good morning madam. Good morning student. के तो सभी ने टिफिन खा लिया? अरे वाह। Okay, thank you so much madam for your time. Okay, tata class. Okay, bye miss. अभी चलते हैं क्लास 1 में।
Okay, all of you sit down. Good morning miss. और ये है class 2। Good morning. Okay, good morning student. Teacher है वो। Okay madam, hi, how are you?
Yes, I am fine.
Okay, she is a maths teacher of our school.
Is it really? Thank you so much for this.
Okay ma'am, okay continue ma'am. Okay okay, thank you so much. Okay, तो अभी हम लोगों को दिखाई देता है क्लास 2, वहाँ से अभी हम लोग निकल के आया है। तो अभी हम लोग आए क्लास 3 पे। Good morning miss, how are you? Okay, hello everyone, है ना? ओके ठीक है, क्लास करो, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अभी ये है क्लास 4 का room. Good morning student, good morning. Okay sit down. Okay, अभी ये कौन सा पीरियड है आप लोगों का? ओके, जीके एंड कंप्यूटर ना। ओके, दिखता है क्लास 5 का रूम, एकदम पास पास पे ही रूम। ये क्लास 4 का रूम है और ये है क्लास 5 का रूम। तो चलिए हम लोग क्लास 5 में एंट्री करते हैं। Good morning students, good morning madam. अब ये इंग्लिश पीरियड चल रहा है, मैम ले रहे हैं यहाँ पे इंग्लिश क्लास उनका। ठीक है madam, okay, thank you so much for your time. अभी ये है क्लास 6, तो अभी हम लोग क्लास 6 में एंटर करते हैं। Good morning students. आप लोग ने सभी को स्टूडेंट को देख लिया। <laughs> ओके चलो, तो ये रूम है क्लास 7 का। तो अभी चलते हैं हम लोग क्लास 7 में, देखते हैं क्लास 7 का कैसा हाल। Good morning, good morning students. Which period it is? SST period. Okay, ma'am is little bit busy. Okay, hi. <laughs> तो ये क्लास 8 का रूम है दोस्तों। Okay, sit down. How are you all? Good morning sir.
Good morning.
तो ये है क्लास 8 का room. Which period it is sir?
It is third period going on.
Okay, which subject?
General science.
Okay okay friend. Okay चलो, अभी ये ब्रेक टाइम है ना। हाँ, सब्सक्राइब करना भी चैनल। तो आज आप लोग को दिखने का मिलेगा बॉयज हॉस्टल्स, गर्ल्स हॉस्टल्स, यहाँ का किचन, डाइनिंग हॉल, सब कुछ आप लोग को देखने का मिलेगा। तो चलिए चलते हैं अभी स्टाफ रूम। 3 मिनट का ब्रेक मिलता है, तो अभी मैं जाऊँगी, थोड़ा रेस्ट करूँगी, उसके बाद मैं फिर से आगे वीडियो करके दिखाऊंगी आप लोगों को। चलिए, तो ये पूरा स्कूल कैंपस है, देखिए स्कूल ऐसा दिखता है अंदर से पूरा।
तो अभी मैं हूँ अपने फैकल्टी रूम पे, बाकी सबका तो अभी क्लास चल रहा है। अभी ये मेरा पीरियड ऑफ है दोस्तों, तो अभी कुछ देर ये 40 मिनट का अभी मेरा पीरियड ऑफ है, तो अभी ये टाइम में बैठूंगी, मुझे नोटबुक थोड़ा चेक भी करना है क्लास 7 का, वो चेक कर लो। उसके बाद मैं फिर से जाऊंगी, मेरा क्लास 8 पे फिर से क्लास है, तो उसके बाद ही मैं आगे का वीडियो आप लोगों को दिखा पाऊँगी। लेकिन कोई नहीं दोस्तों, क्लास भी मैं ले रही हूँ और साथ में मैं वीडियो भी कर रही हूँ। और एक यूट्यूबर हूँ, भले ही छोटी हूँ, लेकिन आप लोगों का साथ, आप लोगों का प्यार तो है ही मेरे साथ। Congratulation, yes come. वाह, ये है क्लास 8। चलो दिखाओ एक बार, बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन है डेस्टिनी को, एक बार दिखाओ तो। वाह, क्या है इतना भारी है, पक्का डिक्शनरी होगा लग रहा है अंदर। देखते हैं। वाह, ये हमारा डेस्टिनी का बहुत बड़ा अचीवमेंट है ना, Pasighat smart city development corporation limited. वाह, कितना प्राइज़ मिला है, थर्ड आया ना, वेरी गुड। ड्राइंग कंपटीशन में है ना।
इसमें।
वाह, सब लोग एक बार फिर से कॉन्ग्रेचुलेशन बोल दो ना उसको। ओके, तो फाइनली दोस्तों my class is over, मैं पूरा फ्री हो चुकी हूँ। अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी गर्ल्स हॉस्टल, बॉयज़ हॉस्टल दिखाऊंगी, किचन दिखाऊंगी, सब कुछ आप लोगों को देखने को मिलेगा। और दूसरी मिस भी आ रही है, मैं उनसे मिलाऊँ। अभी क्लास ओवर हो गया ना मिस, आ जाइए।
हाँ जी, क्लास क्या?
तो चलिए अभी हम लोग दोनों बैठते हैं स्टाफ रूम पे, फैकल्टी रूम पे।
हाँ, चलिए क्लास था।
हाँ, और उसके बाद हम लोग दोनों चलेंगे कहाँ पे, हॉस्टल, ठीक है।
हाँ जी,
चलिए, मिस का सीट है वो कॉर्नर, बैठ जाए।
ये वाला मेरा सीट है
हाँ, वो सीट है मिस का
और आपका वो वाला है।
और ये है मेरा।
A few moments later.
तो अभी मैं दोस्तों अभी आई हूँ किचन पे। ये किचन है, अंदर आप लोगों को दिखने को मिलेगा, लेकिन लाइट अभी नहीं है, तो मिस अभी बोलने गई है जनरेटर ऑन करने के लिए। तो चलिए अभी हम लोग चलते हैं अंदर, लेकिन अभी थोड़ा टाइम है, जनरेटर ऑन करना है अभी, क्योंकि अंधेरा है। स्कूल का कैंपस अभी पूरा बारिश हो रहा है। देखिए ये ऊपर जो दिख रहा है दोस्तों, ये साइड ये है गर्ल्स हॉस्टल ऊपर, और इस साइड जो आप लोगों को दिख रहा है वो है बॉयज़ हॉस्टल। और ये ग्राउंड फ्लोर में जो है ये सब है क्लास, हर एक टीचर सभी अपना अपना क्लास ले रहे हैं। अभी मेरा पीरियड तो ऑफ है। तो अभी मैं आ चुकी हूँ किचन के अंदर, तो मैं दिखा दूँ, अभी थोड़ा अरेंजमेंट भी चल रहा है, वो सब भी हो जाए, उसके बाद मैं सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगी, थोड़ा हम बात भी करेंगे। तो चलिए अभी हम लोग चलते हैं किचन के अंदर। आइए, तो मैं दिखा दूँ अभी आप लोगों को। देखिए ये बड़ा सा डाइनिंग हॉल है। देखिए दोस्तों यहाँ पे जितना भी चेयर लगा हुआ है ये सब हॉस्टलर्स के लिए दोस्तों। मॉर्निंग या ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर सब इसी रूम पे होता है। देखिए इतना बड़ा सा है हमारा। और यहाँ पे सबसे स्पेशल देखिए डेली मेन्यू चार्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, मंडे टू सैटरडे संडे तक का पूरा यहाँ ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर सब कुछ बताया गया यहाँ पे। और ख़ासकर देखिए दोस्तों यहाँ पे बड़ा सा वॉल टीवी है और जियो फाइबर भी लगा हुआ है। देखते हैं, देखिए सब कुछ यहाँ पे है।
डाइनिंग रूम आप लोग देख चुके हो फ्रेंड्स। तो अभी हम लोग यहाँ से चलते हैं हॉस्टल पे। सबसे पहले हम लोग जाएंगे गर्ल्स हॉस्टल, उसके बाद हम लोग देखेंगे बॉयज़ हॉस्टल। आज मैंने सोचा एक ब्लॉगिंग हो जाए स्कूल का, है ना दोस्तों, स्कूल का ब्लॉगिंग हो जाए। आप लोगों ने स्कूल देखा, क्लासरूम देखा हमारा, नर्सरी टू क्लास 8 तक यहाँ पे है। डाइनिंग हॉल देख लिया, तो चलिए एक बार मैं पूरा घूम के दिखा दूँ। चलिए आगे चलते हैं। हम लोग देखने जा रहे हैं हॉस्टल। चलिए आप लोगों ने डाइनिंग हॉल भी देख लिया, तो अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी जो मेरे पीछे ये है गर्ल्स हॉस्टल। तो देखिए आप लोग गर्ल्स हॉस्टल अंदर से कैसा है। तो चलिए आप लोग को ये भी देखने को मिलेगा। सबसे पहले बाहर पे एक बोर्ड लगा हुआ है गर्ल्स हॉस्टल का। तो अभी मैं अंदर आप लोगों को पूरा घूम के एक एक चीज़ मैं डिटेल में दिखा दूँ आप लोगों को। चलिए सबसे पहले देखिए यहाँ पे ये है गर्ल्स हॉस्टल। ना डिसिप्लिन से सब कुछ रखा हुआ है, ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखिए सब मिलजुल के रहते देखिए, और कितना बड़ा है। हर चीज़ अपना अपना जगह पे रखा हुआ है, कुछ भी इधर उधर रखना, क्योंकि हॉस्टल पे यहाँ पे डिसिप्लिन होने के लिए, हमें सीखने के लिए ही मम्मी पापा भेजते हैं ना बच्चों को। देखिए हर चीज़ अपना जगह जगह में पूरा रखा है। यहाँ पे दो हॉस्टल का बीच में एकदम लॉक है, ये पूरा बंद करके रखा गया है। वहाँ पे है गर्ल्स हॉस्टल, उस रास्ते से होके हम लोग आया है। और अभी हम लोग जा रहे हैं बॉयज़ हॉस्टल, जिसका बीच में एकदम ताला मार दिया जाता है, लेकिन अभी परमिशन लेके ही ये खोला गया है। तो चलिए अभी हम लोग जाते हैं बॉयज़ हॉस्टल की ओर। देखिए बॉयज़ हॉस्टल भी एकदम साफ सुथरा, हर चीज़ पूरा एकदम डिसिप्लिन से हमें दिख रहा है बाहर से ही। अब देखते हैं अंदर का नज़ारा देख लेते हैं। देखिए ये स्कूल का फ्रंट। ओके, अभी तो स्कूल दोस्तों नर्सरी से लेके क्लास 8 तक है। अपकमिंग डेज में दोस्तों क्लास 10 तक भी, 12 तक भी हमारा स्कूल बन जाएगा। और अभी तो सब कुछ एकदम बढ़िया चल रहा है। तो मैंने सोचा आज ब्लॉगिंग कर ही रही हूँ मैं, तो मैंने दिखा दिया आप लोगों को अभी गर्ल्स हॉस्टल। तो अभी मैं यहाँ से जाऊँगी बॉयज़ हॉस्टल अंदर, वो भी आप लोग देखिए कैसे रख। मैं आ चुकी हूँ अभी बॉयज़ हॉस्टल, ये सीनियर बॉयज़ हॉस्टल है। तो अभी जैसे कि आप लोगों ने नेम प्लेट देख ही लिया है यहाँ पे, ये है बॉयज़ हॉस्टल 2, यानी कि बॉयज़ हॉस्टल 1 भी है जो कि जूनियर बॉयज़ का है, और ये है सीनियर बॉयज़ का। तो देखिए बाहर से तो ऐसा दिखता है। तो अभी हम लोग चलेंगे अंदर से, मैं दिखाऊंगी आप लोगों को बारीकी से अंदर। यहाँ से यहाँ पे जैसे देखेंगे, यहाँ पे हमें hostel time table for the session 2023 and 2024 दिख रहा है, यानी कि यहाँ हर चीज़ आप लोगों को टाइम टेबल से ही दिया जाता है। यहाँ पे बच्चे लोगों को सब कुछ टाइम टेबल के द्वारा ही कराया जाता है। मॉर्निंग उन कब उन्हें उठना है, कब उनका स्टडी टाइम है, कब उनका पढ़ाई का टाइम है, कब उनका लंच ब्रेकफास्ट टाइम है, कब लंच टाइम है, हर चीज़ यहाँ पे सिस्टमेटिक है दोस्तों। कोई भी चीज़ आप लोगों को आगे पीछे उल्टा फुल्टा नहीं है। देखिए यहाँ पे जैसा मैंने आप लोग को बताया था प्लेइंग टाइम टेबल, हर चीज़ का टाइम टेबल है यहाँ पे। ये सीनियर बॉयज़ हॉस्टल है, देखिए सब कुछ बॉयज़ ने सुबह रख के गए उन लोग। अभी तो वो लोग क्लास कर रहे हैं, उन्हें तो पता भी नहीं कि मैं अभी यहाँ पे ये वीडियो बना रही हूँ। तो मैंने सोचा कि आज वीडियो भी बना दूँ। इस हॉस्टल है जितने सीनियर यानी कि 5 to 8 का। देखिए तो ये जो मेरे पीछे है दोस्तों, ये है सीनियर बॉयज़ हॉस्टल। देखिए हर चीज़ कितना डिसिप्लिन, कितना साफ़ सुथरा है। मुझे भी देख के बहुत अच्छा लग रहा है। वैसे मैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे विजिट कर रही हूँ, लेकिन मुझे देख के बहुत अच्छा लगा। सीनियर बॉयज़ सच में भी अपना सामान, अपना हर एक चीज़ को रखने में बहुत उन लोगों ने ध्यान दिया है। उन्हें आज पता भी नहीं था वैसे कि मैं वीडियो बना रही हूँ, फिर भी बिना बताए जो चीज़ करते हुए हमें बहुत अच्छा लगता है ना। बिना देखे बिना बताए, उनके नॉलेज में नहीं है कि मैं अभी यहाँ वीडियो बना रही हूँ, फिर भी उन लोगों ने हर चीज़ों को इतना अच्छे से, इतना बारीकी से उन्होंने रखा है। देख के भी हमें बहुत अच्छा लग रहा है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अभी जूनियर बॉयज़। सीनियर तो अपना हर एक चीज़ को सिस्टमेटिक रखा है उन्होंने, अब देखिए जूनियर लोगों ने कैसा रखा है। चलिए आगे चलते हैं। ये था सीनियर बॉयज़ का हॉस्टल और ये है जूनियर बॉयज़ हॉस्टल। तो देखते हैं जूनियर बॉयज़ लोगों ने अपना सामान कैसे रखा है, डिसिप्लिन उन लोगों ने मेंटेन किया कि नहीं किया, वो सब हम लोग देखते हैं। हाँ देखिए ये बॉयज़ हॉस्टल 1 है, यानी कि ये जूनियर बॉयज़ हॉस्टल है, जितने यानी कि LKG से लेके शायद क्लास 5 तक होगा जूनियर का। देखिए जूनियर भी कोई कम नहीं है सीनियर से। देखिए इतना अच्छे से रखा है उन लोगों ने, देख के इतना डिसिप्लिन लग रहा है, इतना साफ सुथरा ना दोस्तों सच में भी। क्योंकि हॉस्टल भेजते मम्मी पापा एक डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए, एक पढ़ाई के साथ साथ अपना डेली लाइफ, अपना लाइफस्टाइल को वो लोग कैसे रखते हैं ना, बस पढ़ाई ही नहीं, अपना डेली लाइफ को मेंटेन करके चलना, आगे बढ़ना, वो सब कुछ यहाँ पे सिखाया जाता है। हर बच्चे दोस्तों जब अपने घर पे होते हैं तो बस हर चीज़ मम्मी पापा के ऊपर डिपेंड होते हैं, ये मम्मी कर देंगी ऐसा। लेकिन जब बच्चे हॉस्टल पे आते हैं अपना ऊपर एक जिम्मेदारी आ जाता है, एक रेस्पॉन्सिबिलिटी जो होता है बच्चों को, वो उन्हें यहाँ सीखने को मिलता है। वही सब सीखने के लिए, एक जिम्मेदारी सीखने के लिए मम्मी पापा उन्हें यहाँ भेजते हैं। पढ़ाई के साथ साथ उन्हें अपना, देखिए सबसे पहले तो जिम्मेदारी, उन्होंने अपना बेड देखिए कितना अच्छे से उन्होंने अपना बेड मिला के रखा है, एकदम हर चीज़ डिसिप्लिन है। ये देख के कितना अच्छा लग रहा है मुझे। अभी भी हमारे घर पे कितने बड़े बड़े भाई हैं, उन लोग भी अभी तक बेड ठीक ठाक करते नहीं, लेकिन यहाँ पे देख के मुझे कितना, इतने छोटे छोटे हैं लेकिन उन लोग भी इतना डिसिप्लिन को मेंटेन करते, देख के कितना अच्छा लगा। तो ओके, मुझे तो बहुत बढ़िया लगा। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों, और हाँ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो चले चलते आगे। बॉयज़ हॉस्टल भी देख लिया, अभी हम लोग यहाँ से धीरे धीरे सीढ़ियों के माध्यम से हम लोग जाएंगे नीचे।
A few moments later.
Hello sir, कुछ थोड़ा बोल दीजिए सर, हम आपके मुंह से कुछ सुनना चाहते हैं।
Hello. Okay. Hello everyone. So I, behalf of Administrative Department, St. Thomas School. So I want to give you a location of our school. Our location is Mirbuk, Pasighat, East Siang District. So we have one of the best infrastructure and best faculty in the town. So, and then our facilities are like day scholars is there, hostelers is there. For day scholars, we have bus services available. And if you want more information, our contact number is given there. And we have Facebook page also. You can follow us. Thank you so much.
Okay, thank you so much sir.
Thank you.